शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने सोमवार को राज्य विधान परिषद की सदस्यता की उम्मीदवारी के लिए नामांकन कर दिया। ठाकरे का निर्विरोध चुनाव जीतना तय माना जा रहा है। इसके अलावा 8 अन्य प्रत्याशी ने भी निर्विरोध निर्वाचित किए जा सकते हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की कुर्सी पर अब संकट का समापन लगभग तय है। सोमवार को ठाकरे ने महाराष्ट्र विधान परिषद की सदस्यता की उम्मीदवारी के लिए नामांकन कर दिया। इसके बाद उनका निर्विरोध MLC निर्वाचित होना तय है। कांग्रेस के एक प्रत्याशी का नाम वापस लेने के बाद MLC के लिए नामांकन करने वाले ठाकरे समेत सभी 9 प्रत्याशियों के निर्विरोध चुने जाने की संभावना है। नए समीकरण के हिसाब से राज्य में विधान परिषद की 9 सीटों के लिए बीजेपी ने 4 उम्मीदवार मैदान में उतारे, जबकि शिवसेना और एनसीपी के 2-2 और कांग्रेस का एक उम्मीदवार चुनाव मैदान में है। महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बाला साहब थोरात ने बताया, प्रदेश कांग्रेस समिति के अपने 2 उम्मीदवारों में से एक राजकिशोर मोदी को राज्य विधान परिषद के चुनाव में नहीं उतारने का फैसला किया है। ऐसे में अब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे निर्विरोध विधान परिषद सदस्य MLC बनने वाले हैं। इससे पहले महाविकास आघाड़ी गठबंधन में सहयोगी कांग्रेस ने शनिवार को 2 विधान परिषद सीटों पर उम्मीदवार उतारने की घोषणा करके उद्धव की मुश्किलों को बढ़ा दिया था। गौरतलब है कि राज्य में विधान परिषद की 9 सीटों के लिए 21 मई को चुनाव होने वाले हैं। INBCN news के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।